हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप? सबका स्वागत है मेरे चैनल JMD Family Vlogs के। थंबनेल टाइटल देख के आप काफ़ी हद तक समझ गए होंगे कि मैं आज आप लोगों के साथ क्या शेयर करने वाली। तो जी हाँ, मैं अपनी दरी वाली वीडियो को ही शेयर करने वाली हूँ, पर मैं पूरी दरी नहीं बना रही हूँ क्योंकि गर्मी बहुत है, दरी बनाने में बहुत टाइम लगता है, बहुत सारा कपड़ा भी लगता है। और अभी फ़िलहाल मेरे पास रिजेक्ट में इतने कपड़े नहीं हैं कि मतलब मैं पूरी दरी बना पाऊँ, पर फिर भी मेरे पास पाँच छः साड़ी रिजेक्ट में निकल गई थी, तो मैंने उन्हीं साड़ियों को फाड़ा है। और दरी वाले मतलब सेम दरी की तरह ही आपको बना के दिखाऊंगी, पर साइज छोटा होगा, यानी door mat पावदान जो होता है वैसा बना के दिखाऊंगी। डिज़ाइन सेम होगा और मतलब सब कुछ सेम, जैसे दरी बनती है सब कुछ सेम होगा। आप सोच रहे होंगे मैं दरी बार बार क्यों कर रही हूँ, क्योंकि मेरी जो दरी वाली वीडियो है आज की डेट में इसी चैनल पे मैंने करीब डेढ़ दो महीने पहले ही डाला था, उस पर सत्तर हज़ार व्यूज़ हैं, पर उस पर बहुत सारे लोगों के कमेंट आए और वो कमेंट जायज़ थे, मेरी ही गलती थी, मैंने कुछ चीज़ें मिस्टेक कर दी थी, जैसे कपड़ा कैसे फाड़ते हैं नहीं बताया, ताना कौन सा लगाया या डिज़ाइन कैसे बनाया, कुछ कुछ चीज़ें मैं मिस्टेक कर गई थी, मैं नहीं बता पाई थी। तो बहुत सारे लोगों का कमेंट आया कि आप फिर से बताइए, तो आज मैं सबकी कमेंट को पूरी करने जा रही हूँ। इस वीडियो को आप सबके लिए स्पेशली बनाया है, सिर्फ आप सबके लिए है ये वीडियो, यानी टोटल मेहनत मैंने आपके लिए की है, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं थी क्योंकि मैंने अभी जल्दी एक छोटा सा door mat बनाया और मेरे पास ऑलरेडी दो तीन है, तो मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी। लेकिन आप लोगों के इतने प्यारे प्यारे इतने अच्छे अच्छे कमेंट आए ना कि मैं खुद को रोक नहीं पाई और मैं आप सबके लिए बना रही हूँ और मैं स्टार्ट करने जा रही हूँ और आप देख लीजिएगा, मैं स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ आप लोगों को बताऊँगी। और हाँ, दोनों वीडियो का मतलब लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और आई बटन पे भी लगा दूंगी, वो भी देख लीजिएगा। और चलते हैं इस वीडियो की शुरुआत करते हैं।
चलिए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले मैं कपड़ा फाड़ देती हूँ, जो मतलब दरी के लिए कपड़ा चाहिए हमको वो कपड़ा चाहिए। वो मैंने बहुत अच्छी वीडियो बनाई थी पर वो वीडियो मुझसे गलती से डिलीट हो गई, तो अभी मैं तुरंत ही आपको एक अलग वीडियो दिखा रही हूँ, छोटा सा कपड़ा लेके। ये देखिए, इसी तरह फाड़ना है। आप कोई भी कपड़ा, साड़ी, सूट या शर्ट का कपड़ा या कोई भी मतलब कपड़ा ले सकते हैं। उसको दो इंच कितना रख के आप एक साइड कट लगा दीजिए, उसको खींचते हुए आप दूसरे सिरे पर आइए। कोशिश कीजिए कि दूसरे सिरे का जोड़ ना टूटे और आप दूसरे सिरे से फिर वहीं से काटना शुरू कर दीजिए। जोड़ टूट जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बस इतना है कि जोड़ नहीं टूटेगा तो आप एक अच्छा सा बॉल बना पाएंगे। बॉल बना के इकट्ठा करके रखने में अच्छा होगा। और ज़्यादा जोड़ टूटता है तो बार बार फिर हमें मतलब उसमें जोड़ने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। और वैसे तोड़ना तो हमको पड़ेगा पूरा, इतना बड़ा बॉल तो हम दरी में एक साथ लगा नहीं सकते, तो तोड़ तोड़ के ही हमको लगाना है। बट आप इस तरह कोशिश करिए कि मतलब बॉल बनाने में एक बार आपको बॉल बनाने में प्रॉब्लम ना हो। तो इस तरह आप एक कलर का एक ही बॉल बनाइएगा, बड़ा सा, जितना भी मतलब बन जाए, छोटा बड़ा जितना भी आप बना सकते हैं, एक कलर का एक ही बॉल बनाइए तो आपको बहुत सारे रंग बिरंगे मतलब कपड़े अंदर नहीं निकलेंगे। सेम जो आप कलर चाहोगे वो डिज़ाइन आप लगा सकोगे, वो कलर लगा सकोगे। ये देखिए, इस तरह मैंने बॉल बना के रख लिया ये एक ऑरेंज वाली साड़ी का। ऐसे करके मैंने सारे कपड़े फाड़ के रख लिए। अब चलिए दरी की शुरुआत करते हैं। दरी की शुरुआत करने के लिए सबसे पहले मैंने मंगाया है दरी का ताना।
ये इतना मोटा रील है, ये पचास रुपये का रील आता है। और ये देखिए दरी के लिए मैंने कपड़े फाड़े, पांच साड़ी फाड़ी है, रेड, ऑरेंज, येलो और एक ग्रीन। ग्रीन और ब्लू जो दिख रहा है दोनों एक ही साड़ी का है, दो पार्ट में था साड़ी, तो बस दोनों साड़ी का मतलब एक ही साड़ी के दो अलग अलग। और ये धागा है, मैं धागा देखो डमरू छाप धागा है, दरी का ताना इस पर लिखा हुआ है। और हमारे यहाँ बहुत ईजी मिल जाता है और सिर्फ पचास रुपये में मिलता है। अगर आपके यहाँ ना मिले तो आप इस तरह की जो पाँच पाँच रुपये की रील मिलती है, ये कलरफुल है, आप वाइट रील ले सकते हैं, कलरफुल ले सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं। इसको भी आप जोड़ जोड़ के आपस में और इस तरह बना सकते हैं इसका भी। लेकिन मेरे पास ये मिल गया तो मैं यही शुरू करी, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कमेंट था कि आपने दरी का धागा कहाँ से मंगाया, कौन सा धागा है, किस नाम से मिलता है। तो इसे दरी का ताना ही कहते हैं मेरे यहाँ, और इसी से बनता है। ये मैं आपको अड्डा दिखा रही हूँ। अड्डा ये छोटा सा खटोले टाइप का अड्डा है, उसी पे तन रही हूँ। अगर आपके घर में ये नहीं है तो आपके घर में कोई चारपाई हो, जैसे कई बार हमारे यहाँ पट्टे वाली फोल्डिंग, ये देखिए जैसे ये पट्टे वाली फोल्डिंग है मेरी, तो अगर आपके पास नहीं हो तो आप इसका पट्टा खोल के इसके ऊपर भी आप तन के बना सकते हैं, या फिर कोई और चीज़ हो जो मतलब आप जुगाड़ लगा सकते हैं, क्योंकि औरतों में बहुत दिमाग होता है और जुगाड़ में तो एकदम माहिर होती हैं। तो अगर आप जुगाड़ लगाना चाहें तो ऐसे करके आप जुगाड़ लगा सकते हैं। तो दरी तनना शुरुआत कर देती हूँ मैं। दरी के एक सिरे पे मैंने गांठ बांध ली धागे से और दूसरे सिरे से ऊपर से धागा अनमोल की तरफ फेंका। अनमोल, दीपक और मैं तीनों ही मिल के इसको तन रहे थे और दीपक के हाथ में कैमरा है और मैं अनमोल इसको बना रहे थे। एक चीज़ ध्यान रखनी, धागा तनते टाइम दोनों लोगों को ऊपर से धागा लेना है, नीचे से देना है। अभी देखिए अनमोल ने ऊपर से धागा लिया और वो नीचे से मेरी तरफ पास कर देगा और मैं भी सेम ऐसा करूँगी, धागा ऊपर से ले लूँगी अपनी तरफ और अनमोल की तरफ नीचे से धागा पास कर दूँगी। और धागे को खींच खींच के रखिएगा खूब टाइट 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 धागा रहेगा तो दरी एकदम टाइट टाइट खूब मजबूत दरी बन के आएगी आपकी। ज़्यादा दूर मत करिए, एक फिंगर रखिएगा, एक फिंगर की दूरी पर दूसरा धागा रखिएगा, ज़्यादा दूरी मत करिएगा वरना मतलब ज़्यादा कमज़ोर सा बनेगा। अगर बढ़िया मजबूत चाहते हैं आप तो सिर्फ वन फिंगर ऐसे रखिए, एक फिंगर की दूरी पर दूसरा धागा रख लीजिएगा। इसी हिसाब से तनते रहिएगा, बहुत ज़्यादा टाइट भी मत कर लीजिएगा वरना उंगलियां एकदम कट जाएगी धागे में। मेरी उंगलियां कट चुकी है, एकदम चमड़ी निकल चुकी है मेरी उंगलियों की, इसके अंदर धागा चिनाई करते हुए मतलब निकालते डालते बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई है। अभी मतलब स्टार्ट है, पर अभी मैं जब पूरा एंड करके मैं वीडियो में वॉइस ओवर कर रही हूँ तो अभी का बता रही हूँ मैं, मेरी उंगलियों में फाला आ चुका था और फाला फूट गया है, चमड़ी भी मेरी थोड़ी सी कट गई क्योंकि मैंने धागा बहुत टाइट कर लिया था, क्योंकि अनमोल दीपक थे और बच्चे हैं, इनको पता होता नहीं, और इन्होंने थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा खींच दिया धागा, बहुत टाइट हो गया था। लेकिन हाँ, बन के मेरी दरी बहुत अच्छी आई, एकदम मजबूत, एकदम टनाटन बज रही है मेरी दरी, चाहे तो आप उसको खड़े कर दो, इतनी अच्छी एकदम टाइट दरी बन के आई है। तो फाइनली मेरा पूरा धागा तन गया था, तो मैं इसको इस सिरे पर बांध देती हूँ। एक सिरे से मैंने शुरू किया था, एक सिरा ला के मैंने बांध दिया। कहीं भी किसी साइड, आगे की साइड, पीछे की साइड, जहाँ आपको ठीक लगे आप वहीं ले जाके इसको बांध सकते हैं। तो फाइनली मेरी दरी बन गई, मतलब धागा तन दिया। अब इसके किनारे पर भी मुझे एक धागा बांधना है। तो धागा बांधने के लिए मैंने क्या लिया, साड़ी की किनारी ले ली। जो साड़ी का किनारा होता है ना काफ़ी मजबूत होता है, तो मैंने इसके बराबर अड्डे के बराबर नाप लिया और थोड़ा सा उससे फालतू ले लिया क्योंकि हम बांधेंगे उसको खींच के। और उसके बाद मैंने क्या किया, उसी बराबर कट लगा दिया। और उसके बाद जैसे हम रस्सी में नहीं आँट डालते हैं, ऐसे हाथों से करते हैं तो उसमें आँट चली जाती है, वो रस्सी जैसे बंट आ जाते हैं उसमें, वैसा बंट लगा रही हूँ मैं। इसको ऐसे कर करके करती जाऊँगी। एक तरफ से अनमोल ने पकड़ रखा था, दूसरे तरफ से मैं इसमें आँट लगाती चली जा रही थी। और इसको मैं एक सिरे से ला रही हूँ, दूसरे सिरे पे ला के और इसको खींच के बांध दूंगी। यहाँ एक चीज़ ध्यान रखना है, एक धागा जो ऊपर वाला धागा आएगा उसको नीचे ले लीजिएगा, जो नीचे आएगा वो ऊपर ले लीजिएगा। तो सॉरी मैं तो यहाँ मिस्टेक करके, अच्छा चलिए कोई बात नहीं, मैं आपको दूसरा धागा बांधते टाइम अभी फिर अच्छे से दिखा देती हूँ मैंने कैसे लिया था धागे को। एक धागा नीचे एक धागा ऊपर, ताकि इसमें एक आँट आ जाए। नीचे ऊपर का मतलब एक इसमें आँट आना बहुत ज़रूरी है। जब तक इसमें एक बल नहीं आ जाएगा नीचे ऊपर धागा चुगने वाला, तब तक अच्छा नहीं बनेगा। ये देखिए मैं दूसरे साइड का दिखाती हूँ। ये देखिए, ये देखिए मैंने नीचे वाला ऊपर वाला नीचे कर दिया। अब जो नीचे वाला धागा है उसको मैं ऐसे करके नीचे से निकाल लूँगी, ऊपर वाले को नीचे और नीचे वाले को ऊपर कर लिया। और उसको खूब खींच के, जितना आप खींच सकते हो, खूब टाइट, जितना मतलब आप में जोर हो वैसे टाइट बांध लीजिएगा मजबूती से, ये टूटेगा नहीं। साड़ी की किनारी है और उसको रस्सी की तरफ बंट दिया है तो ये और भी ज़्यादा मजबूत हो गया, तो ये टूटेगा नहीं। मुझसे तो नहीं टूटता है, अगर कोई बहुत सॉलिड हो तोड़ ले तो मुझे पता नहीं, बट मुझसे नहीं टूटता। और ये साड़ी की किनारी ही मैंने ले ली है। इसको क्या करेंगे, इसमें जो आँट आई है, मतलब जो ऊपर नीचे की तरफ आँट आई है, इसको एक तरफ कर लेना है। ये आँट इसीलिए धागे को ऊपर ऊपर से लिया गया है, अगर गोल घुमा के लेते तो इसमें आँट नहीं आती, और ऐसे अगर हम लेते हैं तो इसमें आँट अच्छी सी आ जाती है, मतलब चुगने के लिए एक आँट की ज़रूरत पड़ती है, वो आ जाती है। उसको क्या कहते हैं मुझे पता नहीं, लेकिन आप मेरे शब्दों पे मत जाइएगा, इसमें जो मेथड्स है उस मेथड्स पे ध्यान दीजिएगा। इसीलिए मैंने वीडियो बहुत डिटेल में, बहुत डीपली वीडियो बनाई है कि कहीं गलती से मैं कोई चीज़ भूल ना जाऊं। पिछली वीडियो में मुझसे ये सारी चीज़ें मिस्टेक हो गई थी, इसलिए मैं ये फिर से वीडियो बना रही हूँ आप सबको सब कुछ क्लियर तरीके से समझाने के लिए, बताने के लिए। अगर आप लोगों को वीडियो बोरिंग लगे तो भी प्लीज़ आप एक बार ध्यान से देख लीजिएगा, पूरी दरी आपको पूरी समझ में आ जाएगी। प्लीज़ आप वीडियो पूरा वॉच कर लीजिएगा। तो ये जब मैंने लाल वाला कपड़ा यहाँ तक कर लिया, उसके बाद अब हम इसकी पट्टी बनाएंगे, यानी बॉर्डर बनाएंगे। यहाँ हमारे यहाँ इसको पट्टा कहते हैं कि एक दो इंच का पट्टा बनाएंगे हम, पर एक एक तरीके से बॉर्डर है, ये दरी के स्टार्ट में बॉर्डर बनते हैं। और इस तरह से मैंने एक लाल ऑरेंज कलर वाला कपड़ा जो लिया था, मैंने साड़ी ली थी, ये भी मेरी ऑरेंज साड़ी थी, और इसको मैंने फाड़ लिया है। फाड़ने के बाद हम इसको अच्छे से पूरे दरी पे ऐसे दो इंच का बॉर्डर बना लेंगे। बस जो नीचे वाला धागा है उसको हाथ से चुग लेंगे और जो ऊपर वाला धागा है वो आराम से हाथ में वैसे ही आ जाता है। और इसीलिए धागे को मतलब ये आँट में दिया जाता है, ऊपर ऊपर से ही बना जाता है, ताकि इसमें एक आँट आ जाए, दोनों धागे लेवल में आ जाए, वरना एक धागा नीचे एक ऊपर होगा तो प्रॉब्लम होगी, और इसीलिए इसको इस तरह किया जाता है। तो इस तरह मैं इसको बस अभी एक लाइन ऐसे बुनती जाऊंगी, प्लेन ही, मतलब इधर से बुनती जाऊंगी। अभी मैंने कोई डिज़ाइन शुरुआत नहीं की, डिज़ाइन भी डालूंगी, लेकिन पहले मैंने बॉर्डर ही बनाया है। ये अंगूठियाँ मतलब मेरी फंस रही थी इसमें, तो अंगूठी मैंने निकाल दी है। हाँ, अगर नाखून और अंगूठी हैं तो ये दोनों ही प्रॉब्लम करेंगी आपके लिए, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। ये देखिए मेरा लगभग बातों ही बातों में दो इंच का बॉर्डर बन के तैयार हो गया है।
और ये बहुत ज़रूरी है, ये बहुत सुंदर भी लगता है, ज़रूरी भी है और अच्छा भी लगता है। दोनों साइड बॉर्डर बना हुआ अच्छा लगता है। बॉर्डर किसको नहीं अच्छा लगता है ना, अगर हम स्वेटर बनाएं तो भी बॉर्डर अच्छा लगता है, इस तरह की चीज़ों में भी अच्छा बॉर्डर लगता है। तो ये दो इंच का मेरा ये बन गया। अब मैं इसकी कर लेती हूँ ठुकाई। ठुकाई बहुत ज़रूरी है, जितने अच्छे से आप दरी की ठुकाई करेंगे इतना ही मजबूत और अच्छी दरी बन के आपकी आएगी, वरना ये लूज़ लूज़ रह जाएंगे तो उंगली निकल जाएगी या टूट जाएगा या कुछ भी, मतलब बहुत मजबूती अगर आपको चाहिए तो ये चीज़ ध्यान रखना होगा। अब मैं इसमें कपड़ा बांध रही हूँ। ये कपड़ा इसलिए मैं बांध रही हूँ कि धागे को फिफ्टी फिफ्टी परसेंट डिवाइड कर दिया है, जितना आधा धागा उस तरफ कर दिया आधा इधर, बीच में मैंने धागा बांधा ताकि मुझे पता चलता रहे कि मतलब कितना धागा मैंने लेना है, कितने में मुझे डिज़ाइन बनाना है। अब मैंने ये बीच वाला धागा ले लिया, उसके बाद मैंने चार जोड़े धागे इस साइड और चार जोड़ा धागा उस साइड लिया है मैंने। ये टोटल आठ जोड़े में हो गई और एक धागा मैंने बीच का लिया, आठ दूनी सोलह और एक जो बीच वाला बंधा है ये सत्रह धागे हो गए। और मैंने एक साइड पे कपड़ा लगाया। अब मैं इसको क्या करूँगी, इस साइड से बनती हुई उस साइड जाऊंगी, उस साइड से मैं एक धागा छोड़ के चली आऊँगी, उस इसी तरह फिर मैं इधर आऊँगी, एक धागा मैं इधर से छोड़ के चली जाऊँगी। ऐसे धीरे धीरे करते करते मैं एक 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 करते छोड़ते बस वो बीच वाला एक जो होता है ना, बस वही एक बचेगा। इससे एक डमरू का डिज़ाइन बन जाएगा, जो आपने दरी में डिज़ाइन देखा था। ये वो डिज़ाइन बनाने का मेथड बना बता रही हूँ मैं आपको। एक बार हो सकता है आपके समझ में ना आए, लेकिन अगर आप पूरा देखेंगे ना तो हंड्रेड परसेंट आपके समझ में सब कुछ आ जाएगा। अगर फिर भी कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी क्यूरी आपकी रह जाती है, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे फिर से मैसेज कर सकते हैं, मैं आपके हर मैसेज का रिप्लाई देती हूँ। आप सब ने देखा है मेरी पिछली वीडियो पे करीब पचास पचपन लोगों ने कमेंट किया और मैंने हर एक कमेंट को रिप्लाई किया है और उन्हें बताने की कोशिश की और उन सब से मैंने वादा किया था कि मैं नेक्स्ट वीडियो ज़रूर इस टॉपिक पे बना के लाऊंगी और पूरा डिटेल आप लोगों को बताऊंगी। तो मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है, लेकिन फिर भी अगर कोई मिस्टेक रह जाए तो प्लीज़ आप मुझे बता दीजिएगा, मैं दोबारा उसको क्लियर कर दूँगी। ये देखिए मैंने एक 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 करके घटा लिया, इधर से भी आठ धागे घट गए, इधर से भी, क्योंकि चार जोड़े में लिए थे, आठ इधर आठ उधर घटिया। अब मैं इसको ठोक देती हूँ, मतलब इसको ठुकाई बहुत ज़रूरी है। ठुकाई से दरी बहुत मजबूत एकदम सॉलिड बन के आएगी। आप पंद्रह बीस साल तक इसको बिछाते रहेंगे, आप हाथ से धो, ब्रश मार के धो, वॉशिंग मशीन में डाल के धो, ये ख़राब नहीं होगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। आप इसे पूजा घर में बिछा सकते हैं। मैंने पूरी चारपाई का बनाया है, सेम डिज़ाइन डाल के पूरी चारपाई का बनाया है, तो मैं चारपाई पे बिछाती हूँ अपनी। आप बेड पे बिछा सकते हैं, तखत पे बिछा सकते हैं, फोल्डिंग पे बिछा सकते हैं, कहीं भी बिछाइए। और पंद्रह बीस साल तक आप कैसे भी इसको धो, निचोड़ो, सुखाओ, ये ख़राब नहीं होता, फटता नहीं और कपड़े सारे अपने यूज़ में आ जाते हैं। और बहुत सारी साड़ी हमारी यादों में रह जाती है, तो वो भी हम मतलब देख सकते हैं कि हाँ ये हमारी इतनी पुरानी साड़ी है, उस टाइम की साड़ी है। तो अगर हम साड़ी बीस साल नहीं रख सकते तो हम दरी बीस साल बिछा सकते हैं, तो इस तरह हम उसको दिखा भी सकते हैं। ये भी मैं सेम ऐसे ही बना रही हूँ, आपको ऐसे ही देख लेना है कितना आपका बन रहा है, मतलब धागे जोड़ के आप देख लीजिएगा सोलह सोलह का डब्बा कितने डब्बे आप यहाँ बना सकते हैं। आप मतलब इस चीज़ का ध्यान रख लीजिएगा और उसी हिसाब से सोलह का नहीं हो रहा है तो अठारह का कर लीजिए, बीस का कर लीजिए, और या कम कर सकते हैं आप तीन तीन का करके, यानी छः छः दूनी बारह, बारह का ले सकते हैं। ऐसे करके भी आप बना सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। मैंने चार जोड़ा इधर चार उधर आठ लिया तो सोलह हो गए दो डबल में।
अगर आपको ज़रूरत हो तो आप ऐसे ले सकते हैं, वरना कोई ज़रूरी नहीं है, आप चेंज भी कर सकते हैं, छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, अपने हिसाब से भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अभी न्यू बिगनर हैं तो आप इस मेथड से बनाइए, एकदम परफेक्ट बन के आएगा। ये मैं दूसरा कलर, बीच में मैंने एक एक धागा छोड़ा था, अब वही बीच एक एक धागे से मैं शुरुआत कर रही हूँ। तो मतलब यहाँ से मैंने दूसरा कलर डाला है, दूसरे कलर का पहले एक एक करके मैं दोनों तरफ बढ़ती जाऊंगी, एक कदम इधर बढ़ूंगी, एक धागा मतलब धागे पे एक धागा उधर, इस तरह करके मैं चलती चली जाऊंगी। और फिर जब पूरा मतलब चार धागे आठ उधर के, मतलब जोड़े में चार, सिंगल चार है, मतलब सिंगल आठ है, जोड़े में चार है, सॉरी मैं कंफ्यूज हो जा रही हूँ बोलते बोलते। तो इसी तरीके से हम बढ़ते चले जाएंगे। जब ये पूरे हो जाएंगे फिर हम वहीं से माइनस करना शुरू कर देंगे। एक धागा मैं उधर छोड़ाऊंगी, फिर इधर आऊँगी तो एक धागा इधर से छोड़ के मुड़ जाऊंगी, फिर उधर से ऐसे करके जब मैं दोनों तरफ से मुड़ती चली जाऊंगी तो ये छोटी सी डब्बी बन के तैयार हो जाएगी। ये पहले हाफ डब्बी ही बनेगी, पहले फुल डब्बी नहीं बनती, पहले हाफ बनती है उसके बाद ही फुल बनती है। तो हमें सही समझ में आ जाता है, वरना हम कंफ्यूज। ये देखिए जो बीच बीच में जैसे आपने चार जोड़ा ले लिया तो एक धागा छोड़ दीजिएगा दूसरे कलर के लिए, और उसके बाद फिर वहाँ से आप आठ जोड़ा धागा ले लीजिएगा यानी सोलह, और फिर उसके बाद आप इसको शुरू करिए। अगर आपके समझ में ना आए तो वीडियो, वीडियो थोड़ा सा रिवाइंड करके देख लीजिएगा, थोड़ा स्लो मोशन में करके देख लीजिएगा। अगर मैं बताने में कंफ्यूज हो जाऊं तो आप ध्यान दे दीजिएगा कि मैं कैसे इसको कर रही हूँ। मैंने जानबूझ के ये वीडियो इस चीज़ पे ध्यान नहीं दिया कि वीडियो कितनी लेंथी हो रही है, इस चीज़ पे ध्यान दिया कि आपके समझ में सब कुछ आ जाए। यहाँ धागा बाबू ने तोड़ दिया था तो मैंने दूसरा धागा खींच के ला के और धागे को बांध के मतलब गांठ लगा दी है तो मजबूत हो गया। और आज ये मैं जब मैंने शुरू किया उस दिन मैंने इतनी दरी बनाई थी। ये तीन दिन की मेहनत में पूरी दरी बन के कंप्लीट हुई है। उम्मीद है आप सबको पसंद आएगी। और एक दिन मैंने कपड़ा भी फाड़ा था, चार दिन लग गए हैं मुझे इसको कंप्लीट करने में। चार दिन मैंने बहुत मेहनत की है। एक दिन तो जिस दिन मैंने इसको शुरू किया था उस दिन मैं तीन बजे शुरुआत की थी शाम के, रात के आठ बजे तक कंटिन्यू मैंने इसको बनाया था, तब जाके ये तीन दिनों में जाके कंप्लीट हो पाया। और जिस दिन मैंने कपड़ा फाड़ा था उस दिन तो रात को खाना पीना, खाने पीने के बाद जब मैं फ्री होकर बैठी ना, तब मैंने ये सारे कपड़े फाड़े थे और दो घंटे लग गए थे मुझे कपड़े ये सारी साड़ियाँ फाड़ने में। पांच साड़ी मैंने फाड़ के रखी थी, इसका पांच साड़ी का बॉल बनाया था, छः बॉल बन गया था क्योंकि एक साड़ी में दो कलर निकले थे, ब्लू और ग्रीन, तो दोनों अलग-अलग बना दिया। और आप देख सकते हैं सारे कलर का मिक्स मैच बहुत अच्छा आया है और बहुत अच्छे से ये सारी डब्बियाँ बन के बहुत सुंदर लग रही हैं। और ये चीज़ मैं आपको यहाँ दिखा रही हूँ, जैसे हम दरी बनते हैं ना तो दरी थोड़ी थोड़ी अंदर की तरफ खींचने लगती है, तो हमें दरी के साइड से कपड़ा लेके इस तरह मजबूत कपड़ा जो कानी होती है ना साड़ी पे जो बॉर्डर किनारे का होता है मजबूत होता है, उस कपड़े से आप इसको ऐसे करके खींच के बांध सकते हैं। बांध देंगे तो ये दरी अंदर की तरफ जाएगी नहीं, वरना क्या होगा ना नीचे से आपकी दरी चौड़ी होगी, ऊपर से आपकी दरी पतली हो जाएगी, इसलिए इसको बांधना भी बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह कैंची से आप कपड़ा रखिए और कैंची से थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए, ध्यान से धागा कट सकता है इसलिए थोड़ा ध्यान से करिए कि धागे के बीच में ना आए। थोड़ा मतलब जो कानी कानी वाला कपड़ा है, जो कानी पे दो लाल कपड़ा लगाया था ना बड़े, वही देख के लगा के उसी हिसाब से उसको कर दीजिएगा।
और एकदम परफेक्ट बन जाएगी आपकी दरी। यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी बन के आएगी, बहुत खुशी मिलेगी आपको। और आपके पुराने कपड़े जो घर में सूट, साड़ी, दुपट्टे, शर्ट वगैरह ये सब वेस्ट पड़े रहते हैं, हम फेंकना भी नहीं चाहते और हमें समझ भी नहीं आता हम इसका क्या करें, किसको दें, फेंके तो कहाँ फेंकें। और कुछ लोगों को ये रहता है कोई कुछ कर ना दे, अगर किसी को कपड़ा दे देंगे। और दरी मेरी एकदम टनाटन बज रही है, एकदम टाइट, खूब सॉलिड दरी बन के मेरी आई है। और आप देख सकते हैं बातों बातों में मेरी पूरी दरी बन के आ चुकी है। अब ये पूरी दरी मेरी बन चुकी है। आज ये आज के डेट की वीडियो है, ये आज तीसरा दिन है। आज मैंने यहाँ से शुरुआत किया था, यहाँ बन लिया। ये मैं दिखा रही हूँ, जैसा ऑरेंज बॉर्डर मैंने नीचे बना था वैसा ही ऑरेंज बॉर्डर मैं ऊपर भी बन लेती हूँ। अगर कोई कलर का कपड़ा आपका कम पड़ गया है तो आप दूसरे कलर का कपड़ा जोड़ सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि पूरी दरी सेम कलर में आए, कई बार हो जाता है हमारे पास कपड़ा कम होता है तो हम दूसरे कलर भाई थोड़ा खिले कलर मिलता जुलता देख के उस हिसाब से हम लगा सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि मेरा तो मतलब ये छोटा दरी था, पूरी पूरी साड़ी थी तो पूरा सेम कलर आ गया है, कोई ज़रूरी नहीं है। मेरी बड़ी वाली जो पुरानी वीडियो का लिंक मैं डालूँगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी, आई बटन पर भी दे दूँगी, आप उस वीडियो में देखना। मैंने बहुत सारे कपड़े डाले उसमें, किसी की शर्ट, अनमोल दीपक की शर्ट डाल दिया था, इनके इनकी भी शर्ट डाली थी, अपने साड़ी, सूट, बहुत कुछ डाल दिया था मैंने। और ये ऐसे करके मैंने पूरा बॉर्डर बना दिया है। और हाँ, मैंने एक छोटे मतलब इसे बेकार कपड़ों का ही एक पावदान भी बनाया था, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और आई बटन पे भी दे दूंगी। और ये जो कपड़े मतलब थोड़े-थोड़े निकल जाते हैं ना बाहर की तरफ, हम क्योंकि रखते हैं बाहर, अंदर रखेंगे तो ठीक नहीं होगा, थोड़ा बाहर रखिए ताकि आराम से आप काट सकें। और ये देखिए जब मैंने इसको सारे को काट के एकदम फिनिश कर दिया, कितना सुंदर आया है। अब हम दरी को ऊपर से धागे को काट देते हैं, दरी अब हम अलग कर लेंगे। दरी मैंने खिड़की में स्टैंड खड़ा कर दिया था ताकि मुझे हवा लगती रहे अच्छे से, कूलर के आगे ही खड़ी कर ली थी और चारपाई पे बैठ के बन रही थी। पहले तो मैं नीचे बैठ के बन रही थी, फिर मेरा हाथ उतनी दूर तक तो नहीं जाएगा ना, तो मैंने इसको खड़ा कर लिया था। खड़ा करके और आराम से मैं चारपाई पे या कुर्सी लगा के बैठ जाती और फिर इसको आराम से बनती रहती। जैसे आपकी सहूलियत हो उस हिसाब से बन लीजिएगा। आप अड्डा बनवा सकते हैं, ये लोहे के पाइप का बनवाया हुआ अड्डा है, ये मैं अपने पड़ोसी के यहाँ से लाई थी। और इस धागे को मतलब दो दो धागे पकड़ के खूब अच्छे से मजबूती से बांधिएगा ताकि ये कपड़े इसमें से निकल ना जाएँ। और मैंने खूब अच्छे से गांठ लगाई है मजबूती से। और बीच बीच में जो ये गांठ लगाते चले गए थे हम लोग ना, जैसे कि मतलब ये भी मतलब आप इधर उधर ना हो जाए, एकदम इक्वल आ जाए, दरी को खींच खींच के रखा था। तो इस चीज़ का ध्यान रखते हुए मैंने दरी बनाई। तो इस साइड वो सारे धागे खोल देंगे दोनों साइडों वाली। अब हम पीछे की साइड आ जाएंगे, पीछे की साइड से भी हम सारे धागे काट देंगे और इसको भी ऐसे दो दो को पकड़ के अच्छे से गांठ लगा लेंगे। आप मेरे हाथ पे ध्यान मत दीजिएगा, दीपक कैमरा लेके बहुत ज़्यादा करीब से दिखा रहा था क्योंकि ये दिखाना बहुत ज़रूरी था, डिटेल में आपको बताना था मुझे, क्योंकि बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन आए थे इस वीडियो पे। और उम्मीद है आप सबको ये वीडियो पसंद आई होगी, मेरी मेहनत अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को मेरी मेहनत पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक, एक कमेंट, एक सब्सक्राइब और वीडियो अच्छी लगे तो शेयर भी कर दीजिएगा। बाय।